Hello everyone, myself Lakhamichand from Mathematics Solution. आज मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ कि इक्वेशन ऑफ लाइंस जो आपकी डिफरेंट फॉर्म्स हैं इक्वेशन ऑफ लाइंस की, उनको डिस्कस करूँगा और ये class 11th का आपका टॉपिक है। तो इसमें देखो सबसे पहला आपका है कि इक्वेशन ऑफ लाइंस। तो हमारी जो डिफरेंट फॉर्म होती हैं, एक y is equal to m x, ये आपकी फॉर्म है। तो इसमें हमारे जो गिवन पैरामीटर्स हैं, तो कभी भी हम लाइन की इक्वेशन निकालते हैं तो हमारे पास कम से कम आपके टू पैरामीटर्स ज़रूर देंगे। तो वो आपने टू पैरामीटर्स देखने कि हम इस फॉर्मूला को हम कब लगाएंगे। इक्वेशन में आपको देखो y और x रहेगा और m की वैल्यू पुट करनी है। तो ये फॉर्म जब लगती है जब सबसे पहले आपको slope of a line given है और सेकंड आपका है कि line passing through the origin. यदि आपकी लाइन ओरिजिन से पास हो रही है तो आपका ये फॉर्मूला लगेगा। आपका सेकंड है कि y is equal to m x plus c. तो ये आपका फॉर्मूला कब लगेगा कि फर्स्ट स्लोप ऑफ लाइन आपको गिवन होगा and c is the y intercept, y axis पर जो इंटरसेप्ट है वो कितना है, तो वो आपका जब लगता है। X upon a plus y upon b is equal to one, ये आपका जब लगेगा जब आपको x पर जो है a इंटरसेप्ट हो और y पर आपका जो इंटरसेप्ट है वो आपका b यूनिट हो, तब आप इसको अप्लाई करेंगे। और ये आपका है one point and slope form, तो इसमें आपका जो m है वो लाइन का स्लोप है और दूसरा आपको इसमें वन पॉइंट आपका ये गिवन होगा कि वन पॉइंट गिवन है तो हम जो है एक्स वन वाई वन यहाँ पुट कर देंगे और इसको हम बोलते हैं टू पॉइंट फॉर्मूला। तो इसमें आपको जो है लाइन जो है टू पॉइंट्स आपके गिवन होंगे। तो इसमें आपने ओवरऑल देखा है कि हमारे को लाइन की जब इक्वेशन फाइंड आउट करनी है तो मेरे को टू आपके पैरामीटर्स पता होने चाहिए। जैसे कि फर्स्ट में स्लोप और ओरिजिन है, सेकंड में स्लोप और वाई इंटरसेप्ट है। वाई इंटरसेप्ट का मतलब है कि देखो आपका ये वाई एक्सिस है और ये आपका एक्स एक्सिस है, तो आप कोई भी लाइन इस तरह से कट करके जा रही है तो ये जो इंटरसेप्ट है यहाँ से और यहाँ तक की लेंथ, इसको बोलते हैं हम वाई इंटरसेप्ट। वाई एक्सिस पे कट कर रहा है इसलिए, और जब एक्स पे कट करेगा तो वो हमारा एक्स इंटरसेप्ट बोला जाएगा। तो इस तरह से हम जो है इक्वेशन यहाँ से फाइंड आउट करेंगे। दूसरा आपका जो ए और बी हैं वो इंटरसेप्ट्स हैं, तो उसमें हमारा क्या दे रखा है कि आपकी कोई भी लाइन है ये और ये इस तरह से जा रही है, तो जो एक्स इंटरसेप्ट है ये मेरा ए यूनिट है और वाई इंटरसेप्ट है वो मेरा बी यूनिट है। तो जब मेरे को ये दोनों इंटरसेप्ट मालूम है ओरिजिन से यहाँ तक की डिस्टेंस, तो हम इसको x upon a plus y upon b is equal to वन के उससे निकालेंगे। और हमें वन पॉइंट और ये गिवन है और टू पॉइंट्स गिवन है, तो ये आपका जो लास्ट जो फॉर्म है ये नॉर्मल फॉर्म है, ये आपका डिलीटेड है। अब नेक्स्ट आपने जो टू पॉइंट्स हैं वो याद ये रखने कि if a lines are parallel, जब देखो कहीं पर भी आपको लाइंस पैरेलल या perpendicular, it means you can find the slope, आप उसमें स्लोप निकाल सकते हैं। और लास्ट वीडियो मैंने स्लोप कैसे निकालेंगे, स्लोप पर मैंने आपकी वीडियो बनाई हुई है, आप उसमें देख सकते हो। तो फर्स्ट आपका है कि पैरेलल लाइंस हैं तो उनके स्लोप आपस में इक्वल होते हैं, और जब आपकी लाइन परपेंडिकुलर है तो उनके स्लोप का जो प्रोडक्ट है वो आपका माइनस वन होगा। तो हम इसको यूज़ करके आपका स्लोप फाइंड आउट कर सकते हैं। अब मैं इसकी देखो एप्लीकेशंस लेता हूँ। First question, find the equation of a line parallel to x axis and passing through minus two three. तो मैंने देखो पैरेलल और परपेंडिकुलर कभी भी आता है, it means you can find the slope. कोई भी लाइन जो आपकी एक्स एक्सिस के पैरेलल टू एक्सिस, तो मतलब आपको दो लाइंस की इक्वेशन निकालनी है। तो यदि आपकी वो एक्स एक्सिस के पैरेलल है तो आपकी लाइन वो इस तरह से होगी, और वाई एक्सिस के तो पहले मैं एक्स एक्स के पैरेलल लेता हूँ, तो एक्स एक्स के पैरेलल it means x का एक्स एक्सिस का स्लोप और लाइन का स्लोप इक्वल होगा। तो एक्स एक्सिस का जो स्लोप होता है वो आपका slope of x axis means m that will be equal to zero, और वाई एक्सिस का जो स्लोप होता है आपका वो this will be m is equal to one upon zero means not defined. तो ये हमारा स्लोप्स है। तो इसका मतलब मेरी जो लाइन का स्लोप है वो मेरा जीरो है यदि वो लाइन आपकी एक्स एक्स के पैरेलल है। और आपका ये पॉइंट, तो मेरे पास स्लोप है और पॉइंट है, it means equation of line that will be equal to y minus y one is equal to m x minus x one. ये मेरा फॉर्मूला है। अब मैं इसमें वैल्यू पुट करता हूँ, means y minus y one आपका पॉइंट थ्री है और m आपका जीरो और x माइनस माइनस हो जाएगा तो ये plus two, it means y minus three is equal to zero. तो उस लाइन की इक्वेशन आपकी ये होगी। If line is parallel to y axis means suppose here, वैसे पॉइंट मेरा माइनस टू है तो वो आपका इस साइड में आएगा। मैंने आपका कोई भी लाइन ली मीन्स पैरेलल है तो आपका इसमें स्लोप क्या हो जाएगा one upon zero. So in this case equation will be y minus y one that is three is equal to one upon zero x minus minus आपका प्लस टू। अब देखो जीरो इधर जाएगा, so which gives y into zero ये आपका होल, होल पार्ट आपका जीरो हो जाएगा, तो y into zero that will be equal to x plus two, और you can say x plus two that will be equal to zero. तो ये आपका इसका आंसर होगा। ये होल पार्ट से यहाँ y माइनस थ्री भी रहेगा, उससे होल से आपका जीरो हो जाएगा, तो दैट विल बी जीरो। अब आपको देखो नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें है कि find the equation of line through the point minus two three with slope five, minus four sorry. तो स्लोप आपका देखो फोर है, सेम फॉर्मूला आपका लगेगा, means the equation y minus y one that is three is equal to m is minus four x minus x one, so x minus minus है आपका plus two, and you can multiply this, तो फोर एक्स एंड माइनस एट, और अब सबको इधर ले जाते हैं तो आपका फोर एक्स प्लस वाई, अब ये माइनस का एट इधर plus five is equal to zero. तो ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर होगा। Next question, write the equation of line through the point one minus one and three five. It means आपको टू पॉइंट्स गिवन है, तो टू पॉइंट के लिए जो मेरा फॉर्मूला है y minus y one is equal to y two minus y one upon x two minus x one और एक्स माइनस एक्स वन। तो ये अब इसका फॉर्मूला है। अब मैं पुट करता हूं तो ये मेरा एक्स वन वाई वन है, ये मेरा एक्स टू वाई टू है। तो equation of line means y minus y one that is a minus minus plus one हो जाएगा, is equal to y two minus y one five plus one आपका six upon x two minus x one three minus one और x minus x one that is one. अब देखो सिक्स और अपॉन टू, ये आपका इसका सॉल्यूशन आपका थ्री होगा, तो three x, so which implies it will be y plus one is equal to three x minus three. अब इनको राइट में ले जाते हैं, so that will give three x minus y minus four is equal to zero. तो इसका जो आंसर होगा आपका वो three x minus y minus four is equal to zero. Your next question है, write the equation of the line which tan theta is equal to half, for a tan theta is equal to half and where theta is the inclination of the line and y intercept is a minus two upon three. अब देखो y intercept is minus two upon three, तो आप इंटरसेप्ट फॉर्म लगा सकते हो, means you can apply the slope and point form. तो अब tan theta given है, it means slope is given to you, therefore m is equal to half and y intercept is this, it means the point that will be 0 minus 2 upon 3, this is the point. So you can apply the point and slope form, means equation of line y minus y1 that is plus 2 upon 3 Is equal to m, m is 1 upon 2 and x minus 0. अब आप इसका एलसीएम लेंगे, then you will write 3y plus 2 upon 3, that will be equal to x upon 2. So by cross multiplication you will get here 6y plus 4 is equal to 3x, and this can be written as 3x minus 6y minus 4 is equal to 0. So this is the answer of this first part. And second part, part x, uh, intercept is 4 unit. It means for this the point will be 4 comma 0. So you can apply same formula, y minus y1, that is 0, is equal to m, that is half, and x minus 4. So you will write here 2y is equal to x minus 4, or write this equation in standard form. So x minus 2y minus 4 is equal to 0. Uh, next question, find the equation of line which makes intercept minus 3 and 2 on x and y axis. So this is the x intercept. It means, uh, a is equal to minus 3, and this is the y intercept, means b is equal to 2. So according to intercept form equation of line, that will be x upon a plus y upon b, that is equal to 1. So x a is minus 3 and plus y b is a 2 and is equal to 1. So this will be answer of this question. And your next question, this is the equation of the x axis and y axis. अब देखो मैंने x axis और y axis, ये x axis है आपका और ये मेरा y axis है। तो first of all these two axis will pass through the origin. ये आपकी origin से पास होगी। It means you have the point, means lines passes through the origin. And x axis, तो slope of the x axis that will be 0, because the angle of x axis with x axis that will be 0. It means slope of the x axis that is 0. So means equation of line, you have the slope. So m is equal to 0 and point is 0 comma 0. It means y minus y1 is equal to m is 0, x minus x1. So this, uh, y is equal to 0, it will be equation of x axis. Similarly, for equation of y-axis, the slope of y-axis is 1 upon 0. It means equation that will be y minus y1 is equal to 1 upon 0, x minus x1. और 0 आपका इस साइड में जाएगा, means that will be 0 is equal to x. So this is the x equal to 0, that is the equation of y-axis. Uh, next question, passing through line, find the equation of line passing through the point this and with slope this. तो आपको point given है और slope given है. Your formula y minus y1 is equal to m x minus x1. अब इसमें y minus y1 that is 3 is equal to slope is half and x minus minus that will be 4. So you will write here 2y minus 6 that will be equal to x plus 4 and, uh, write here x minus 2y plus 10 is equal to 0. So this will be answer of this question. And your next question, passing through this point and slope is m. तो origin से line आपकी पास हो रही है, slope m है, means the first form थी y is equal to mx. So this will be the answer of, uh, this question. Next question, find the equation of line passing through 2 comma 2 root 3 and inclination with x-axis that is 75 degree. It means according to this then we can find the slope. So m is equal to tan theta or theta is 75 degree, or here m is equal to tan 75, you can write 45 plus 30. So apply tan a plus b formula, so that will be tan a plus tan b upon 1 minus tan a tan b. अब इनकी आप वैल्यू पुट करेंगे, then, uh, you will get here tan 45 is 1 and, uh, root 3, 1 upon root 3 is tan 30 and 1 minus 1 upon root 3 into 1. By taking LCM you will get here root 3 plus 1 upon root 3 minus 1. So this is the slope of a line, and this line passes through 2 comma 3 means you have slope and point. It means apply y minus y1. मैं फॉर्मूला पहले लिख दिया इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ केवल y minus y1, y1 is a 2 root 3 is equal to m root 3 plus 1 upon root 3 minus 1 x minus x1 is 2. So multiply in this side, so root 3 minus 1 into y minus that is 2 root 3 into 3, that will be 6, and, uh, minus minus plus 2 root 3 is equal to root 3 plus 1 into x, and 2 से multiply करेंगे तो minus 2 root 3 and, uh, minus 2. अब इसमें आप x को, uh, y को इधर ले जाते हैं हम, तो means, uh, you will get here root 3 plus 1 into x minus root 3 minus 1 into y. अब ये दोनों टर्म इधर जाएंगे तो देखो माइनस का 6 और माइनस का 2 इधर जाके ये प्लस का हो जाएगा, means you will get here plus 4 and two root three और minus, so that will be minus four root three is equal to zero. So this will be answer of this problem. और नेक्स्ट आपका है कि intersecting the x axis at the distance of 3 unit and to the left of the origin with slope minus two. अब सेकंड क्वेश्चन के लिए, इस वाले के लिए आपका जो स्लोप दे रखा है that is minus two and intersecting the x axis left to the origin, तो आपका और at the distance of 3 unit, तो जब आपका एक्स एक्सिस को ओरिजिन के लेफ्ट में 3 पर कट गया, it means that will be three comma zero. So point is three minus three comma zero and the slope is minus two, then equation y minus y one that is zero is equal to m is minus two and x minus x one that will be plus three. So minus two x, तो y और प्लस इधर लेके आएंगे आपका ये टू एक्स हो जाएगा, minus six that will be plus six here. So this will be the equation of a line. Next question, find the equation of line which intersect the y-axis at the distance of 2 unit above the origin. मतलब आपका origin से above means आपका यहाँ कट करके जा रही है, means that point, point will be 0 comma 2 above the origin means plus part होगा। And making the angle of 30 degree with positive direction of x axis means line may be in this direction और it may be in this direction. तो अब देखो इस डायरेक्शन में तो इसलिए नहीं होगी क्योंकि आपका angle is 30 degree, that is the acute angle, it means the line will be in this way. ये आपकी line, so this angle is a 30 degree, it means slope of this line m is equal to tan theta, angle with x is given है तो tan 30 और that is be 1 upon root three, तो ये आपका स्लोप हो जाएगा। And point is given to you, it means y minus y one that is 2 is equal to m that is 1 upon root three and x minus x one that will be 0. So you will write here root three y minus two root three that will be equal to x, और in general form we can write x minus root three y plus two root three that will be equal to 0. कि find the equation of line passing through these 2 points. तो आपका यहाँ 2 पॉइंट फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, means equation of this line that will be y minus, इस क्वेश्चन के लिए आपका लिख रहे हैं तो y minus y one that is 1 is equal to y two minus y minus four minus one that is minus five and x two minus x x one तो माइनस टू और plus one that will be sorry two plus one that will be three और x minus x one that will be plus one. अब आप 3 से मल्टीप्लाई करेंगे, means you will get three y minus three is equal to minus five x minus five. अब सभी टर्म को आप इधर ट्रांसपोज कर देंगे, then you will get five x plus three y और ये आपका माइनस फाइव प्लस का हो जाएगा, means you will get plus two is equal to zero. So this will be the solution of this problem. तो इसका आपका जो सॉल्यूशन होगा वो ये आ जाएगा इसमें से। Thank you students, thank you for watching.